हेलो फ्रेंड्स, 31 अगस्त को जो बीएसटीसी का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके gk की जो आंसर की है बिल्कुल सटीक आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और सभी अपने क्वेश्चंस के आंसर चेक कीजिए और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिए और आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं ये भी कमेंट बॉक्स पे लिखिए। तो सबसे पहले हम आते हैं फिफ्टी वन क्वेश्चन कि वैभवशाली कलात्मक नगरी चंद्रावती पर ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में किस वंश के शासकों का साम्राज्य रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि आबू के परमार। तो यहाँ पर कोई भी डिफिकल्टी नहीं है, बी आंसर बिल्कुल सही है, आबू के परमार। फिर हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं 52, क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति की एक महत्वपूर्ण पहलू है और इसमें किसकी पूजा की जाती है? तो ग्राम देवता के रूप में पूजा की जाती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पे। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र तत्वाद्य, तत्वाद्य यंत्र यानी कि तार वाले जो वाद्य यंत्र होते हैं वो तत्वाद्य यंत्र, और नहीं पूछ रहा है तो इसमें हो जाएगा अलगोजा, इसमें तार नहीं होते, तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। फिर फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, तो सबसे छोटा जो जिला है वो अपने धौलपुर हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन फिर से एक बार ए ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर हम क्वेश्चन नंबर 55 की बात करें, राजस्थान में विद्यालय एवं व्यापक शिक्षा योजना के निर्माण, क्रियान्वयन और मूल्यांकन के लिए सर्वोच्च शैक्षिक संस्थान कौन सा है? तो इसका भी ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा और ये आपका है R S C I R T, और ये कहाँ पर है? ये आपका उदयपुर में है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा 55 का। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56, कोटा के किस शासक के काल को कोटा स्कूल की चित्रशैली का उत्कृष्ट काल माना जाता है? तो ये है महाराव उमेद सिंह प्रथम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा 56 का। फिर हम बात करते हैं फिफ्टी सेवन्थ क्वेश्चन, जयपुर के महाराजा सवाई जय सिंह ने किन स्थानों पर सौर वेधशाला है ना निर्माण करवाया है? अब ये देखिए पाँच जगह सौर वेधशाला का निर्माण करवाया था, तो बी ऑप्शन इसमें से सही है, जयपुर, वाराणसी, उज्जैन, मथुरा और दिल्ली। तो ये जो पाँच ऑप्शन है यानी कि बी, बी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर राइट है। फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58। देखिए भारतीय संसद में राजस्थान के कुल कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो जी देखिए 35 हो जाएँगे, लोकसभा और राज्यसभा में मिला के 25 और 10 अगर ये टोटल करते हैं तो ये आपका 35 होते हैं। ठीक है जी, तो यहाँ पर 35 आपके हो जाएँगे।
फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो प्रमुख स्थान था, देखिए इसमें छह स्थान प्रमुख थे राजस्थान में, जिसमें से नसीराबाद की जो छावनी है वो इसमें से ऑप्शन में है, बाकी सारे नहीं है। ठीक है जी, आगे चलते क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली राजस्थान की नदियों का सही युग्म काली सिंध और गंभीरी, ये वाला युग्म बंगाल की खाड़ी की तरफ जाने वाला है, तो सिक्सटी क्वेश्चन का डी आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखिए, फलकूबाई का संबंध, जी फलकूबाई का संबंध चरी नृत्य से है, तो ये यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, कीर्ति स्तंभ विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? और ये दोनों ही जो विश्व धरोहर है ये अपने चित्तौड़गढ़ में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। की बात करते हैं भील बालिका कालीबाई का संबंध किस स्थान से है? तो ये जो रास्ता पाल घटना थी उससे संबंधित इनका है, तो 63 का भी ए ऑप्शन हो जाएगा। जो 2011 की जनगणना थी उसके अनुसार हाँ जो लिंगानुपात था वो क्या था, तो इसका आंसर हो जाएगा 928, 928 लिंगानुपात था, तो चौंसठवें का आंसर हो जाएगा बी। फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ, सिक्सटी फाइव में भोराट का पठार राजस्थान के किन जिलों में फैला हुआ है? तो ये आपका है उदयपुर और राजसमंद में फैला हुआ है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। फिर आपका है 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से दो जिले हैं जिनकी साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये आपका हो जाएगा जालोर और सिरोही, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं सिक्सटी सेवन्थ की, घग्गर नदी के किनारे, घग्गर नदी के किनारे हनुमानगढ़ बसा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए। 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले की साक्षरता सर्वाधिक रही है? तो यहाँ पर सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला रहा है कोटा, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं सिक्सटी नाइन, आप सभी पूरा पेपर चेक कीजिए और कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखिए कि आपके कितने क्वेश्चंस राइट होते हैं, और कोई भी डाउट हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं, इसका आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो बचे हुए सब्जेक्ट्स हैं उनके भी सॉल्यूशन आपको यहाँ मिल जाएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, मांगनियार और लहंगा लोक कलाकारों को प्रख्यात करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपके कोमल कोठारी। और ये जो थे ये रूपायन संस्थान जो है आपके जोधपुर में बोरुंदा नामक स्थान पर उनके संस्थापक है। तो फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की, किस लोक देवता की पत्नी उनकी मृत्यु के बाद सती हो गई? तो ये आपके तेजा जी की जो पत्नी है पेमल, वो इनकी मृत्यु के बाद सती हो गई थी। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, मावट कौन सी फसल के लिए लाभान्वित नहीं है? तो कपास के लिए मावट बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं सेवेंटी टू, जला गीत स्त्रियों द्वारा कब गाया जाता है? वर की बारात का डेरा देखने जाते समय, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। फिर सेवेंटी थ्री क्वेश्चन, राजस्थान का जो मंडावा कस्बा है वो किस लिए प्रसिद्ध है, आकर्षण का केंद्र? क्योंकि यहाँ पर चित्रित हवेलियाँ और भित्ति चित्र देखने को मिलते हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। फिर हम बात करते हैं सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन, शेख सादी की गुलिस्ता जो पांडुलिपि है उसको चित्रित करने वाला बलदेव राजपुताना के किस शैली से संबंधित था? तो ये अलवर चित्र शैली से संबंधित था, ऑप्शन नंबर बी। फिर हम बात करते हैं भारतीय प्राचीन लिपिनामा के लेखक, और ये लेखक थे गौरी शंकर हीराचंद ओझा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 76 की बात करें, जामर कोटरा तो रॉक फास्फेट की यहाँ पर खाने हैं। फिर आगे चलते हैं हम रणखार, रणखार जो रचना है वो जितेंद्र कुमार सोनी की रचना है, ऑप्शन नंबर सी। फिर हम बात करते हैं 78 क्वेश्चन, राजपुताना की अंतिम रियासत कौन सी थी जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी की अधीनता को स्वीकार किया था? सबसे अंतिम में अधीनता स्वीकार करने वाला सिरोही। फिर हम बात करते हैं सेवेंटी नाइन्थ, लोक चित्रकला का उदाहरण नहीं है, तो जो पथवारी है वो चित्रकला का उदाहरण नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 80, कालीबंगा का जो प्रथम उत्खनन है वो किसने किया था? तो यहाँ पर आ जाएगा बी के थापर, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, ये बिल्कुल सही है। फिर आगे चलते हैं हम 81 क्वेश्चन, दर्रा जो अभ्यारण्य है वो कोटा में स्थित है, तो 81 का ऑप्शन नंबर बी है वही सही आंसर हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं 82 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नृत्य के साथ झांझ बजाया जाता है वाद्य यंत्र? तो ये जो तेरह ताली नृत्य है इसमें झांझ बजाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी। फिर 83 की बात करें, अमर सागर जैन मंदिर राजस्थान के किस जिले में? तो ये अमर सागर जैसलमेर में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। फिर हम 84 की बात करें, ग्राम पंचायत का सचिव कौन होता है? तो इसका सचिव ग्राम सेवक होता है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। फिर 85 की बात करें, पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर के सभापति, इसके सभापति के रूप में राजस्थान के राज्यपाल को नियुक्त किया जाता है, तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। फिर बात करते हैं 86 की, राजस्थान की सीमा कितने राज्यों से मिलती है? तो जी पांच राज्यों से मिलती है, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, यूपी और एमपी। तो इस प्रकार पांच राज्यों से सीमा मिलती है। फिर हम बात करते हैं 87 की, राजस्थान से कौन से दो जिले हैं जिनका जनसंख्या घनत्व 500 व्यक्ति प्रति किलोमीटर है? और यहाँ पर आ जाएगा जयपुर और भरतपुर, जिसमें से जयपुर का पाँच सौ पिचासी है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। <clears throat> फिर हम बात करते हैं 88, महाराणा कुंभा के शासनकाल में दिल्ली सल्तनत में कौन सा राजवंश था? तो महाराणा कुंभा की बात करें तो ये 1435 से अड़सठ के बीच की बात है। इस समय सैयद और लोदी वंश का दिल्ली में साम्राज्य था। तो 88 का जो ऑप्शन हो जाएगा वो सी बिल्कुल सही हो जाएगा। 89th क्वेश्चन की बात करें, सामोद महल किस जिले में है? तो सामोद महल जयपुर के चौमू में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सामोद, जयपुर। फिर हम बात करें 90 क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो यहाँ हम ऑप्शन ए के साथ जाएंगे 11 परसेंट। वैसे इसका करेक्ट आंसर 10.41 परसेंटेज है करेक्ट आंसर, पर ये एवरेज अगर देखा जाए तो ये 11 बैठता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। फिर हम बात करें नाइन्टी वन क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे छोटी है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन आ जाएगा वो बीकानेर, और ये आपका हो जाएगा एक सौ अड़सठ किलोमीटर की। और जैसलमेर की बात करें तो सबसे ज़्यादा होती है चार सौ चौंसठ किलोमीटर, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा Bikaner, option number B ninety one का आपका आंसर हो जाएगा। फिर इसके आगे चलते हैं 92, राजस्थान के आवास संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु राजस्थान आवासीय मंडल यानी कि हाउसिंग बोर्ड की जो स्थापना कब की गई? तो ये जो स्थापना है ये 24 फरवरी 1970 को की गई। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फिर हम बात करते हैं 93 क्वेश्चन नंबर, इसमें आपको सुमेलित करना है। देखिए बुक के नाम है, यहाँ पर करणी दान ने बुक लिखी थी वो सूरज प्रकाश है, और पद्मनाभ ने कान्हड़देव प्रबंध, और दौलत विजय नहीं दलपत विजय का खुमान रासो है, ठीक है। तो आप देखिए एक का ऑप्शन नंबर चार, ठीक है, डी, और दौलत विजय नहीं दलपत विजय है इसका हो जाएगा सी, ठीक है, और पद्मनाभ का हो जाएगा ए, और फिर आपका जगजीवन भट्ट का हो जाएगा अजितोदय, यानी कि डी का हो जाएगा ए। तो यहाँ पर आपका जो 93 का ऑप्शन है वो ए सही हो जाएगा, देख लीजिए आप, डी सी बी ए। आगे चलते हैं 94, सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक आपका हो जाएगा गोकुल भाई भट्ट, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब। फिर 95 क्वेश्चन की बात करें, राजस्थान में मंत्रिपरिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या, देखिए ये जो अपने विधानसभा की सदस्य संख्या होती है उसका अधिकतम 15% होता है, तो यहाँ अधिकतम हो गया 30, ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा 30। भील जनजाति राज्य के किस भाग में निवास करती है? तो देखिए ये अपने राजस्थान के दक्षिणी भाग में निवास करती है, डूंगरपुर, बांसवाड़ा ये क्षेत्र, तो ये दक्षिणी भाग में है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। राजस्थान में व्यापारिक फसलों में नरमा किस किस फसल संबंध, देखो नरमा का संबंध है कपास, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना 1919, इसका सही आंसर है ए। फिर हम बात करते हैं नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन, जोधपुर राज्य के शासक नहीं थे, तो अनूप सिंह नहीं थे, अनूप सिंह बीकानेर रियासत के थे।
तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अंतिम और हंड्रेड नंबर क्वेश्चन, किस विधानसभा चुनाव में राजस्थान विधानसभा के सदस्य की संख्या बढ़ाकर 200 कर दी गई? तो ये जो छठी विधानसभा थी इसमें कर दी गई थी। तो इस प्रकार यह आपके gk के पूरे पेपर के सॉल्यूशन में करवा चुका हूँ। यहाँ पर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट जरूर कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। धन्यवाद।